उबलता पानी और मेंधक एक बार वैज्ञानिकों ने साररिक बदलाव की छमता की जाच के लिए एक सोध किया सोध में एक मेंधक लिया गया और उसे एक काच की जार में डाल दिया गया फिर जार में पानी भर कर उसे गर्म किया जाने लगा जार में ढकन नहीं लगाया गया था ताकि जब पानी का गर्म ताप मेंधक की सहन सक्ती से बाहर हो जाए तो वह कूद कर बाहर आ सके प्रारंब में मेंधक सामती से पानी में बैठा रहा जैसे पानी का ताप मान बढ़ना प्रारंब हुआ मेंधक में कुछ हलचल सी हुई उसे समझ में तो आ गया कि वो जिस पानी में बैठा है वो हलका गर्म सा लग रहा है लेकिन कूद कर बाहर निकलने के इस्थान पर वो अपनी सरीर की उर्जा बढ़े हुए तापमान से तालमेल बैचाने में लगाने लगा पानी थोड़ा और गर्म हुआ मेंढ़क को पहले से अधीक बैचैनी मैसूस हुई लेकिन वह बैचैनी उसकी सहन सक्ती की सीमा के भीतर ही थी इसलिए वह पानी से बाहर नहीं कूदा बलकि अपने सरीर की उर्जा उस गर्म पानी में तालमेल बिचाने में लगाने लगा धीरे धीरे पानी और ज्यादा गर्म होता गया और मेंढ़क अपने सरीर की अधीक उर्जा पानी के बढ़े हुए तापमान से तालमेल बिचाने में लगाता रहा जब पानी उबलने लगा तो मेंधक की जान पर बन आई अब उसकी सहन सकती जवाब दे चुकी थी उसने जार से बाहर कूदने के लिए अपने सरीर की सकती बटोरी लेकिन वह पहले ही सरीर की समस्त उर्जा धीरे धीरे उबलते पानी से तालमेल बिछाने में लगा चुका था अब उसके सरीर में जार से बाहर कूदने की उर्जा सेस नहीं थी वह जार से बाहर कूदने में नाकाम रहा और उसी जार में मर गया यदि समय रहते उसने अपनी सरीर की उर्जा का प्रयोग जार से बाहर कूदने में किया होता तो वह जीवित होता इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमारे जीवन में भी ऐसा ही होता है अक्सर परिस्थितियां विपरीत होने पर हम उसे सुधारने या उससे बाहर निकरने का प्रयास न कर उससे तालमेल बैठाने में लग जाते हैं हमारी आँख तब खुलती है जब परिस्थितियां बेकाबू हो जाती है और हम पच्चताते रह जाते हैं कि समय रहते हमने कोई प्रयास क्यों नहीं किया इसलिए प्रारंभिक अनभव होते ही परिस्थितियां सुधारने की कारवाई प्रारंभ कर दें और जब समझ आ जाए कि अब उन्हें समहालना मुस्किल है तो उससे निकल जाए परिस्थितियों से लड़ना आवश्यक है लेकिन समय रहते उससे बाहर निकल जाना बुद्धिमानी है कहाने सुने के लिए धन्यवाद